तो कुशल, जरा बताइए कौन से सेक्टर पर है नजर और कौन कौन से stocks को फायदा मिलने वाला है?
आ, बिल्कुल नेहा, आप देखिए यहाँ पर fertilizer शेयरों पर ही नज़र वापस से रखनी है, क्योंकि इसके पहले भी जब हमने Exclusive रिसर्च करके बताई थी कि यहाँ पर अगस्त महीने में किस तरह से जो टारगेट था उसके मुकाबले सत्तावन परसेंट तक की ग्रोथ आती हुई दिखी थी यूरिया, डीएपी और साथ ही कॉम्प्लेक्स fertilizer में। इस बारी सितंबर में भी fertilizer की जो बिक्री है वो शानदार रही है। इनफैक्ट पहले पंद्रह दिनों में सितंबर के यहाँ पर छियालीस लाख टन की बिक्री ऐसे चैनल चेक से पता चलता हुआ दिख रहा है। तो जाहिर सी बात है कि अगर आप पूरे महीने का कैलकुलेशन करेंगे तो ये बानवे लाख टन होता हुआ दिखेगा, जो कि जो पिछला अगस्त महीना था उसमें करीबन 81 लाख टन ये होता हुआ दिखा था। तो मंथ ऑन मंथ बेसिस पर ही आपको लगभग साढ़े तेरह परसेंट की ग्रोथ यहाँ पर आती हुई नजर आ रही है। और ऑफकोर्स रबी सीजन में भी जो fertilizer की बिक्री है वो तेज होने का अनुमान है, क्योंकि जो मानसून डीले हुए थे उसकी भरपाई अब होती हुई दिख रही है और इसी वजह से जो सेल्स है वो आगे चलकर बढ़ सकती है। उसका एक और बड़ा कारण भी है, क्योंकि यहाँ पर जो चीन है उनकी तरफ से कुछ इनके जो यूरिया ट्रेडर्स हैं, यानी कि जो यूरिया के एक्सपोर्टर्स हैं, उनको कहा गया है कि आप अपने एक्सपोर्ट्स को सस्पेंड कर दीजिए। ये सितंबर की स्टार्टिंग में ही ये चीज़ कह, कह दी गई थी और उसके बाद आप देखिए यहाँ पर सितंबर में ही अब तक यूरिया के जो फ्यूचर्स हैं वो शिकागो बोर्ड ऑफ ट्रेड पर लगभग सत्रह परसेंट तक की बढ़त ऑलरेडी यहाँ पर आती हुई दिख, दिख, दिख चुकी है। तो इसी वजह से काफी सारी कंपनियां हैं जिसमें चंबल fertilizer यूरिया से आ, इनकी आय का करीबन साठ परसेंट हिस्सा आता है और पीएन के जो सेल्स है इनकी एक सेगमेंट है वहां पर चौंतीस परसेंट इनका हिस्सा आता है। एनएफएल और आरसीएफ पर भी नजर रखिए। इंपॉर्टेंट ये है कि चंबल fertilizer के लिए कि इनका जो मैनेजमेंट कॉन कॉल हुआ था क्यू वन का, उसमें इन्होंने साफ तौर पे ये कहा था कि जो उड़ीसा ट्रेन एक्सीडेंट हुआ था उसके बाद कुछ समय के लिए हम्म। इनकी जो मटेरियल मूवमेंट है उस पर इफेक्ट हुआ था, जिसका इनका पीएन के सेल्स तीस परसेंट इफेक्ट होता हुआ दिखा था, जो मैनेजमेंट ने कहा है कि इस तिमाही में पूरा हो जाएगा। तो इससे इनके ईपीएस में बड़ा उछाल आएगा, करीबन आठ रुपए प्रति शेयर का ईपीएस में उछाल आएगा। और इस बारी एक्सपेक्टेशंस ये है कि एक one of the historic quarters हो सकता है, बाईस से पच्चीस रुपए का ईपीएस जो है चंबल fertilizer करती हुई दिख सकती है। और प्रीवियस ट्रेंड्स भी आप देखेंगे तो लगातार 2017 से लेकर जनवरी 2022 तक, यानी कि अक्टूबर से जनवरी के पीरियड में लगभग 14 परसेंट से लेकर सैंतालीस परसेंट तक का ऑन एन एवरेज रिटर्न आपको अक्रॉस ये टाइम फ्रेम में चार महीने के होल्डिंग पीरियड में लगातार हर साल में मिलता हुआ नजर आया है।
ओके ओके, चलिए तो fertilizer स्पेस पर ये रही Exclusive रिसर्च डिटेल्स। धन्यवाद कुशल पूरी डिटेल के लिए।